Hello Friends तो आज हम बात करने वाले हैं quadratic equation के बारे मिला और इस में पहले वीडियो में आमने quadratic equation के बारे बात किया था तो ति, आज ये हमारा quadratic equation पय cant know तो quadratic equation की जो पहले वाला ενिदिए लिए दो हम लेev emphasizes है quadratic equation है क्या तो यह संद्ग्सरेशल हो Quadratic Equation है क्या यह उमने बात किया था इससे पहले वीडियो में इसमें कोई भी डाउट नहीं होगा कि simply हमने Quadratic Equation के बार में simplest definition दिया था हमने हमने यह बोला था कि हम area area under area under quadrilateral Quadrilateral को हम क्या बोलेंगे हम बोलेंगे उसे तो quadratic equation basically क्या है ,quadrati equation basic here quadratic equation और the area ? तो कंसेप्ट था , उस कंसेप्ट में hamar predictive equation का derivation Wirtaic подар a position X squared होता है सही , asi बील्कुर बाद बील्कूर सही है हमें समझा गया की quadratic equation simplist कौनसा X squared ठीक है पर जो मैंने एक concept बताया, समझने के लिए, कि हम quadratic equation को क्या माने, area under quadrilateral, उसे थोसा और जाधा हम strong करते हैं उस concept को, तो इस concept को कैसे strong करेंगे, उसे थोड़ा सा अब जाल चलते हैं, आप थोड़ा सा quadrilateral पे, तो quadrilateral पे चलते हैं, तो यहाँ पे हम बात करने वाले हैं basically, तो य एक quadrilateral बनाते हैं, एक square बनाते हैं पहले, तो यह X, X length वाला square है, तो X length का जो ही square है, तो इसका area है तो इसका area कितना होगा, इसका area होगा, इसका area होगा, X square, रुको दो मेंट, X स्क्वार मैं ऐसे लिपता हूँ X स्क्वार इसका एरिया होगा समझ आ रहा है, बिल्कुल, मज़ आ रहा है कि इसका एरिया कितना है, X स्क्वार साइड स्क्वार सिप्लिस जिसमें कोई बात है कोई चलो, आगे बढ़ते हैं फिर तो मैं क्या भीतर बोल रहा हूँ अब यहां पर जो में बात बताने वाला हूँ वो कान, पुरा कान निकाल लो किसी तरीख से भी बात बिल्कुल ऐसे, ऐसे करके सुनना है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टन बात में बोलने वाला हूँ क्या, कि अगर मैं बोलूं कि इस साइड से मेहाँ पर इस साइड इस साइड में two units two units मतलब two units two units इस तरह बढ़ा दू और two units, similarly n нашей न्यचे में two units बढ़ा दू नीचे भी क्या क्रों नीचे भी two units बढ़ा दू तो यह जो बड़ा two units बढ़ा थो बन गया है यह क्या बन रहा है यह जो देखने में क्या पचल रहा है यह जो बड़ा एक जो बड़ा शेप बन रहा है यह इतना बड़ा वाला यह तो शेप से मैं पता चल रहा है डारेट शेप देखे कि यह स्कॉयर है कैसे क्योंकि यह एक्स प्लस टू लेंग्थ हो गया और यह जो पष्वार बना उसका एड़िया हो जाएगा सिंपलिस्ट क्या एक्स प्रेस्ट्टू का होड स्कॉर को बात समझा गया अब इसे थोसा वो करते हैं क्या ना ब्रेक करके इसका quadratic equation basically लिए से लाते हैं कि quadratic equation बन रहा है और इसका quadratic equation में इसका क्या form बन रहा है तो वह देखते हैं और यहां पर देखो बहुत important बात करने वह थो तो एकस प्रस टू का स्क्वाइर तो मतलब यहां पर ऐसे ब्रीक कर लेते हैं पहले इसे हम ऐसे लिख लेंगे एकस प्लस टू इंटू एकस प्लस टू हां और फिर हम क्या करेंगे इhard एकस को distributed x एकस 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 इंटू टू तो ती एकस इंटू एकस स्क्क्वायर कि फिर टू से इंटू ह kingdom और घू जाएक वह मारत 2 एकस और similarly 2x इंटू होगा इसका फिर 2 से 2 इंटू हो यह तो बेसिकले 2x प्लस 4 अभी जो कॉड्राटी के वेशिन बनाया है वह है x square plus 4 x plus 4 देखो समझा रहा है बल्कुल बहुत सिंप्लिस तरीके से बता रहा हूं तो इधर यह निया equation बनाया है किसकी तरह से बनना है x square plus bx plus c simplest और इसे क्या में बनना चाला हूं simply यह पता चल पा रहा है कि x square plus bx plus c से direct क्या है mail खा रहा है mail खा रहा है क्योंकि हम x square plus bx plus c के अधार पर क्या बताते हैं कि quadratic equation है या नहीं और उसमें important बात क्या है कि a क्या होना चाहिए a not equal to zero ना चाहिए और यहां पर a हमारा one है यह zero नहीं है तर तो चलो हम बहुत चला कि basically कि x square को जो हम इसमें two units add कर रहे हैं तो वह एक जो निया square बन रहा है एक जो निया square बन रहा है उस निया square का array कितना हो जाएगा x plus two का whole square ठीक समझ आ गया हम मैं क्या बोल रहा हूं देखो एक कोशन जैसे कोशन जैसे मनाता हूं मैं क्या बोल रहा हूं कि x square था एक square the question मना रहा हूं मैं बोलूंगा question को भी समझने के लिए तुम से लोग लिए समझाने की लिखने हो रहा हूं यह x length का square था जिसका area कितना हो गया जिसका area हो गया से x square अम मैं क्या बोल रहा हूं कि जो x square का जो x length का जो square था इस square में क्या किया मैंने दो units one unit इधर add कर दिया और नीचे one unit add कर दिया तो यह जो नया square बन गया अब यह जो निया स्क्वायर बनाया है यह जो निया स्क्वायर इसका रेशियो निकालो अब पूछता है क्या कि इसका रेशियो निकालो कि जो निया स्क्वायर बनाया है और इससे पहले वाला जो स्क्वायर था उसका रेशियो निकालो कि वह कितना रेशियो होगा कितना square यह हमारे क्या है area of small area of small square और दूसरा हमारे क्या है जो हमारे x plus one unit का हो गया है x plus one unit x plus one unit का जो बन गया है नया हमारा square उसका area कितना हो जाएगा x plus one का whole square that is equals to a big बात बिल कुछ हो दस्त यह a small मतलब की area of small square is x square and area of big square is x plus one का whole square simply बात और फिर यहां पर क्या पूछ लेदा है तुम्हें कि इसका ratio निकालो a small by a big a small by a big क्या हो जाएगा हमारे small by a big हो जाएगा हमारा a small by a big हो जाएगा हमारा is equals to x square by x plus one का whole square तो यह हमारा ratio आता है यह ऐसा question पूछ ले आता है कि बोल देगा कि आप इसमें क्या करता है उसलों कि पूछ लेगा तुमसे की ratio बताओ और जो ratio निकाल रहा है इस ratio पे तुम्हें बोल देगा हो क्या इस ratio पे तुम्हें बोल देगा कि x का कोई value देगा और फिर बोलेगा कि a small by a big का क्या fraction वह रिश्यों बताओ मतलब मैं क्या बोलना चाहरा हो simplest में इसका एक और example आगे continue कर देता हूं मैं question को जो बोलना चाहरा हूं मैं कि फिर इधर क्या कर देते हो सब फिर बोल देंगे क्या क्या कर देंगे यह बहुत typical question आता है इस बहुत typical यह समझ नहीं आएगा अगर कोई अच्छे से इसे practice नहीं करेगा simple बात तो यहां पर देंगे क्या हो रहा है यह जो a small by a big हमारा आ रहा है x square by x plus 1 का whole square तो यह जो निया square बन रहा है इसका e जो इसका ratio निकल लिया ratio अम मैं इसको बताने वाला हूं कि यहां पर जो x है let x is equals to 1 अब यहां पर क्या बोल दूंगा मैं कि x1 पे a small and a big का value निकालो a small by a big का ratio निकालो तो a small a small by a big is equals to 1 square क्योंकि x1 है और यहां पर नीचे हो जाएगा 1 plus 1 का whole square that is 1 by 4 तो हमारा ratio निकल गया क्या ratio निकला कि a small by a big is equals to 1 by 4 तो ऐसा question आता है और फिर पूछ लेगा तुमसे कि जब x is equals to 1 है हमारा x equals to 1 है जहां पर हमने देखने के लिए मिल रहा है x is equals to 1 है तो यहां पर तुम बताओ कि a small से a small से a small कितना चोटा है a small कितना चोटा है 4 गुना चोटा है कितना चोटा है 4 गुना चोटा है कैसे वह सकता हूं क्यूंकि a small 4 a small लगेंगे तो हमारा एक a big आएगा चार small squares लगेंगे तो हमारा पास कितना आएगा एक x plus 1 हो वाला x square आएगा समझ रहे हो जब x is equals to क्या हो 1 तो यह हमने बात किया बेसिकली कि हमने क्या-क्या भी बात किया कि concept concept कैसे लेना है हमें concept यह है basically कि area under the quadrilateral is basically the quadratic equation उस concept में अभी हम गए उस concept में कैसे गए कि हमने बुला कि x square length का x square है उसको फिर उसका length में अगर हम add करे both sides पे both sides पे अगर हम length add करे यहां से 2 units यहां से add किया और इधर से 2 units add किया तो यह नया square बना वो x square length का वो जो x one unit जो two units length जो बड़ा है वो जो एक बड़ा square बना है उसका ratio निकालो small ratio के मुसार से small square के compare में तो ratio निकाला फिर ratio निकाल लें question पूछ लेगा कि x का value को ही देदेगा x का value बोल देगा 1 है तो यहां पर 1 का value रखके x is equal to 1 रखके फिर हम निकाल लेंगे क्या कि a small और a big में क्या relation है कि यहां पर relation क्या मिल रहा है कि x is equal to 1 हो जाएगा तो यहां पर 4 4 क्या 4 a small squares चाहिए एक a big square बने के लिए हम यहां पीतना concept हमें पता चला तो वही basic concepts और compare करते हैं तो और आगे बढ़ते हैं इसके तो ऐसी similarly क्या एक आजाएगा इस एक rectangle अब ले लेते हैं तो मैंने बात किया थे से जो रेक्टेंगल के बारे में तो एक स्मृत कथा और यह x क्यूत होन लेंध करे यह एक स्कूस यह एक्स प्लस नाट इसके रेकेक नह Referral लिसके बहुत कि तो अए्ट हे लेगो व्हारे स्कारलों Base जो जाएगा एसका इरिया इसका जो area है X plus 1 X unit का जो जो rectangle बन रहा है X plus 1 is equals to length और X हमारा breath है और तो इसका area कितना आ रहा है हमार ए जो area है यह area है आ रहा हमारा X square प्लस X बात समझा है यह भी क्या इसको जब compare करें दो क्या वह चल रहे है यह किसके equal आ रहा है यह आ रहा है न अपना सी यहां पër कुछ दूआ हैं ओर कुछ इदर क्या बूल रहा हूं कि जूंव हैं क्या यह वहाला रेकटांगल डिये मने बनाया है कि एक प्लेस्ट और एक्स लेंफ वाला ऐसे क्या बहुंद हो कि यहाँ पे मिनकल से एक उनित इधर धांड करें यह में इह से एक एड़ कर दिया है है एक जो एक तरहा ओर एक में नीचे से हैक कर दिया पर दो यूनित जूड़ कर दिया अब क्याथ तिक अगैक स्थलिटें कि रुअट कर रहा हूंक्यं में लाइप सब्सक्राइब किया इतона 15 को इसमें अगर में चरपने की बात नहीं है इतनी वादलिय लारuka काईडा इस अंतनी अगर हूं समझने इसमें डाउट नहीं होना चाहिए विल्कुल भी देखो अब फिर यह नया बनाया है यह क्या बन गया है स्क्वाइर बन गया है और इससे पहले था यह रेक्टैंगल और रेक्टैंगल से स्क्वाइर बना है बात समझे लोग इधर तो यहां पर हम मैं बोलूंगा कि फिर वापस तुम यहां से इसका रेशियो निकालो यह बिग और यह स्मॉल का रेशियो निकालो यह बिग यह स्मॉल का रेशियो निकालते हैं यह बिग यह बिग बाई स्मॉल आम निकालते हम इस बार वाले में निकालते यह बिग बाई स्मॉल तो यह बिग हमारा हो area of small rectangle और rectangle कितना होता है एक rectangle का मुझे निकाला था यह भी एक स्क्वाइर प्लेस एक स्क्वाइर प्लेस बात खता अब मैं आप बोल दूंगा कि x is equal to 1 रख लो x is equal to 2 रख लो ऐसा कोई वाल्यू बोल दूंगा मैं क्या x is equal to 2 रख लो कि 1 plus 1 plus 2 का whole square डिवाइड बाय वन प्लस वन डिवाइड बाय एसमॉल चलो नीचे आते हैं धुरसां आप देखो इतर एबिक बाय एसमॉल हमारे कितना आ गया हमारा यह आगे नाइन बाय टू एबिक एबिक बाय एसमॉल आप इतर से हम क्या देख पाने कि दो बीग दो बीग स्कॉर्स लगेंगे तो नाइन हमें एसमॉल रेक्टैंगल चाहिए होंगे मतलब दो बड़े-बड़े स्कॉर्स किस लेंद के x प्लेस टू वले जो है जब x is equal to 1 हो जाएगा जहां पर जब x is equal to 1 हो जाएगा तो उसक जो कितने लेंद के होंगे कितने लेंद के होंगे x square plus x वाले 9 क्या 9 rectangles चाहिए होंगे सोच लो अब मैं ऐसी increase करते जाओंगा तहां पर टू रख दूंगा तो ऐसी ratio भरते जाएगा उतना अधा हमें rectangle चाहिए होंगे उतना अधा rectangle बढ़ते जाएंगे उतने ही जितने आध दो गुना तीन गुना ऐसे बढ़ते जाएगा सब यह ratio बढ़ते जाएगा जितना आधा मैं number यहां पर जितना आधा मैं यहां पर x का value बढ़ते जाओंगा और कोई बात हैं इदर तो हमने इदर क्या समझा भी मैंने concept दिया और क्या concept दिया मैं कि area under quadrilateral को हम क्या बोलते है quadratic equation मैंने भी simple बताया कि एक excellent होले square का एक excellent का जो square है उसका एरे कितना होगा x square क्योंकि वो side square वो ता area of square तो यहां पर मैंने क्या बताया कि हां पर हम x square निकाल लेंगे basically समझ आ गया बात समझा रहा है फिर मैंने क्या हो ला कि one units two units हमने इसे बढ़ा दिया once two units क्या कर दिया हम इसका जो नया जो बनेगा shape rectangle square उसकी ratio निकाला ratio निकालना सिखाया उसके वाद फिरमने मैंने बताया कि हम compare करना मैंने बताया कि compare कैसे करते हैं दुसरी एक shape को दुसरी shape से तो यहां पर मैंने comparison पे मैंने दूँदो एग्जांपल ली एक square से इंदूसरी square को और एक लिए मैं एक rectangle को square से compare किया अम मैं तुमें एक homework देने वाला हूं कि तुमी एक चीज find out कर आना यह यह find out करना कि यहां देखना यह जो तुमारा question है कि यहां पर हमने क्या रखा था इस वाले square से square वाला square से स्कुयर से स्कुयर वाला जो हमारा कोशन था इस स्कुयर से स्कुयरवाले कोशन में मैंने यहां पर x is equal to 1 रखा था बट मैं तुम्हें हमें बोलूँगा तुम्हें कि x is equal to 2 पर value निकालो क्या a small by a big का ्त एas small करने और नीचे comment box में करना है और बताना है कि यह इस्मॉल बाढ़ बिक का जो न्या रेशियों आ रहा रहा है और यह पुराने वाली रेशियो उससे यह कितना ज्यादा बढ़ा है कितना जूत कितना गुना बढ़ा है है दो गुना बड़ा तीन भुना बड़ा ओ तुम्हें बताना है 3-times increase हो यह पो टाम सिंघ्रीज वह ओध में बताना है कहां पे comment box में नीचे comment करना है जब तुम x equals two रखोगे कहां पे x के तरफ यहां पे एक्सकी तरफ यहां से आपर रखोगे और इहां पर और में पटाना आली कमेंट बॉक्स में बहुंट जुनी चीज है देखते हैं कि तक संवा में इसने कितने लोगे बताते हैं तो थैंक ये वाल हुए में बात करने वाले है रूट के बारे में इस वीडियो में वाहिए और के पट्रीन और रूट्स